नमस्कार, मैं हूं विदिशा शांडिल्य और आप सब देख रहे हैं Samachar Express. एंटीलिया मामले में की जा रही जांच में प्रतिदिन नए नए खुलासे हो रहे हैं। वहीं इसको लेकर राजनीति भी पूरी तरह से हावी है। आपको बता दें कि इसी मामले में गत शाम मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने राज्य के आला अधिकारियों के साथ अपने सरकारी आवास पर बैठक की है। इसके कुछ घंटे बाद ही गृह मंत्री अनिल देशमुख भी मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे से मिलने पहुंचे। इन दो बैठकों के बाद देर रात महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई क्राइम ब्रांच के पैंसठ पुलिसकर्मियों सहित छियासी अधिकारियों का तबादला कर दिया। मुंबई पुलिस कमिश्नर parambeersingh के तबादले के बाद राज्य के पुलिस महकमे में यह सबसे बड़ा फेरबदल है। यहाँ आप सोचने वाली बात यह है कि आखिर महाराष्ट्र सरकार को देर रात इतने बड़े स्तर पर फेरबदल करने की क्या जरूरत पड़ गई। वहीं दूसरी तरफ एनआईए को जांच में लगातार नए-नए सबूत मिल रहे हैं। दो दिन पहले एक फाइव स्टार होटल में की गई छापेमारी के दौरान सीसीटीवी की जांच में पता चला कि सस्पेंड एपीआई सचिन वाझे जिस दौरान होटल में ठहरे थे, उसी बीच एक महिला उनसे मिलने आई थी। उस महिला के पास नोट गिनने वाली मशीन भी थी। एनआईए को शक है कि ये महिला वाझे की राजदार है, इसलिए इस महिला की तलाश तेज कर दी गई है। एनआईए को इस बात का भी शक है कि ये महिला पूरी साजिश में शामिल हो सकती है। आपको बता दें कि सचिन वाझे 16 से 20 फरवरी तक नकली नाम, फर्जी आधार कार्ड और फोटो दिखाकर मुंबई के होटल ट्राइडेंट में ठहरे थे। सोमवार को एनआईए वाझे को लेकर यहां आई थी और करीब तीन घंटे तक सीन का रिक्रिएशन करवाया। इस दौरान सीसीटीवी फुटेज की जांच हुई और स्टाफ के लोगों के बयान दर्ज किए गए। वाझे को मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के बाहर से बरामद जिलेटिन से भरी स्कॉर्पियो के मामले में गिरफ्तार किया गया है। सीसीटीवी फुटेज की जांच में सामने आया कि वाझे जब होटल में आए थे तब उनके पास पांच बैग थे, जिनमें से एक बैग में जिलेटिन होने का भी शक है। साथ ही आशंका है कि उनसे मिलने आई महिला को विस्फोटक रखने की पूरी साजिश की जानकारी थी। बताया तो ये भी जा रहा है कि वाझे ने महिला के बारे में एनआईए को जानकारी दे दी है। वाझे ने अपना फर्जी आधार कार्ड भी बनवाया था, ये भी एनआईए की जांच में सामने आया है। आशंका है कि इस आधार कार्ड के सहारे वाझे ने कई जगह होटल बुक करवाए थे। इस आधार कार्ड का प्रयोग करते हुए वह 16 से 20 फरवरी के बीच नरीमन पॉइंट के होटल ट्राइडेंट में रुका था। जांच में यह बात भी सामने आई है कि सचिन वाझे ने ही स्कॉर्पियो में धमकी भरा पत्र रखा था। इस पत्र को मनसुख हिरेन की हत्या के मामले में गिरफ्तार विनायक शिंदे के घर में लिखा गया था। शिंदे के घर से वह प्रिंटर भी बरामद हुआ है जिससे इसे प्रिंट किया गया। सूत्रों ने दावा किया है कि वाझे स्कॉर्पियो खड़ी करने से पहले इनोवा में घटनास्थल पर रेकी के लिए गए थे। इसी बीच राज्य की एक और महिला आईपीएस अधिकारी और इंटेलिजेंस कमिश्नर रश्मि शुक्ल ने महाराष्ट्र में पुलिस अधिकारियों के तबादले को लेकर बड़ा खुलासा किया था। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में बताया था कि महाराष्ट्र के पुलिस विभाग में दलाल सक्रिय हैं जो ट्रांसफर का रैकेट चलाते हैं।
मामले को लेकर मंगलवार को विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई थी और शाम को दिल्ली जाकर केंद्रीय गृह सचिव से भी मुलाकात की थी। अब आपको यहाँ यह भी जानना चाहिए कि एंटीलिया मामले में 25 फरवरी से अब तक क्या क्या हुआ। 25 फरवरी 2021 को रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया के पास एक लावारिस स्कॉर्पियो खड़ी मिली थी। इस कार में जिलेटिन की 20 छड़ें मिली थी। 5 मार्च को मुंबई पुलिस की जांच में लावारिस स्कॉर्पियो मनसुख हिरेन की निकली, लेकिन 5 मार्च को ही मनसुख का शव मिला। 8 मार्च को एंटीलिया मामले की जांच एनआईए को सौंप दी गई। 13 मार्च को एनआईए ने 12 घंटे की पूछताछ के बाद मुंबई पुलिस के assistant police inspector Sachin Vaze को गिरफ्तार किया। 14 मार्च को एनआईए को इनोवा कार मुंबई पुलिस के मेंटेनेंस दफ्तर से मिली। मनसुख की पत्नी ने आरोप लगाया कि वाजे ही स्कॉर्पियो का इस्तेमाल नवंबर 2020 से फरवरी 2021 तक कर रहे थे। 17 मार्च को मुंबई पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह का तबादला हुआ। 20 मार्च को परमबीर सिंह ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखी और गृह मंत्री अनिल देशमुख पर 100 करोड़ रुपए महीने वसूली का आरोप लगाया। 22 मार्च को परमबीर सिंह अपने ट्रांसफर और देशमुख पर कार्रवाई के लिए सीबीआई जांच की मांग लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे। 23 मार्च को राज्य की एक और महिला आईपीएस अधिकारी और इंटेलिजेंस कमिश्नर रही रश्मि शुक्ल ने महाराष्ट्र में पुलिस अधिकारियों के तबादले में दलालों की सक्रियता को लेकर एक रिपोर्ट सौंपी।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।